हाय फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं रेस्टोरेंट स्टाइल पनीर, पालक पनीर की सब्ज़ी। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे बनता है ये पालक पनीर की सब्ज़ी। मैंने क्या किया है, पहले से ही गैस पे पानी, कढ़ाई में पानी रख दी हूँ, उसमें थोड़ा सा आधा टीएसपी मैंने शक्कर डाल दिया। इससे क्या होता है, पालक ग्रीन की ग्रीन रहती है और मेरा पानी उबल गया, उसमें मैं हरी लहसुन डाल दी हूँ। हरी लहसुन हो तो आप सीजन तो डालिए और नहीं तो जो साबुत लहसुन होता है उसको छील के आप वन टी बी एस पी डाल सकते हैं। फिर इसमें मैंने पालक को अच्छे से धो के एक बंच, यानी ग्राम में लो तो 500 ग्राम, नहीं तो एक बड़ी बंच को मैंने धो के और डंडी तोड़ के ले लिया। और इसे ज़्यादा नहीं, दो से तीन मिनट हम उबालेंगे बस। और इसमें मैंने दो तीन हरी इलायची मिर्ची डाल दी है, हरी मिर्ची। बस दो तीन मिनट उबल गया, फिर मैं इसको क्या करूँगी, छान लूँगी। गर्म पानी से मैं ठंडे पानी में डालूँगी। जैसे कि मेरे पास बर्तन रखा, उसमें देख रहे हैं पानी है तो एकदम ठंडा, यानी चिल्ड फ्रिज की पानी में मैंने उसमें पूरी पालक में ऐसे ही छान के डाल देती हूँ। फिर आपको डालने के बाद दिखाती हूँ। अब मैंने पूरी देखिए पालक छान के इसमें डाल दी। अब मैं क्या करूँगी, इसको एक छन्नी में छान लूँगी। अब पानी तब तक उसका पूरा निकल जाएगा, फिर मैं उसे पीस के आपको दिखाऊँगा ग्राइंडर। मैंने यहाँ एक कढ़ाई रख लिया है, वहाँ मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया और इसमें ज़्यादा नहीं, वन टी एस पी मैंने जीरा डाला है। आप इस तरीके से एक बार पालक पनीर बना के खाइए, फिर आप बताइएगा। और मैं यहाँ अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने डाला है वन टी एस पी। अगर आपको अदरक लहसुन का पेस्ट चाहिए कैसे बनता है तब मुझे कमेंट करें, मैं आपको बताऊंगी बना के कैसे बनता है। और ये मेरा अदरक लहसुन का पेस्ट फ्रीजर में छः महीने तक रहता है। मैं इकट्ठे बना के रख देती हूँ डब्बे डब्बे भर के। तो देखिए मैं थोड़ा सा इसे ज़्यादा नहीं, दो से तीन मिनट इसे भूनेंगे, जलाना नहीं है, बस भूनना है। और ये जो प्यूरी है मैंने देखिए पीस लिया था, मैंने उसे डाल दिया। और बारीक पीसना, याद रखिए छन्नी पे छान के, नहीं तो पूरी पानी पानी हो जाएगी। जब पूरी पालक की पानी निकल जाए तब उसे पीसना है ग्राइंडर में। तो मैं इसे क्या करती हूँ, जो इसमें मिक्सर जार में लगा उसमें थोड़ा सा पानी डाल के धो के फिर मैं इसमें डाल दी हूँ। और फिर मैं इसे चलाऊंगी, लगभग ज़्यादा नहीं हमें पकाना है, पाँच से छः मिनट हमें इसे कुक करना है। तो इसे पाँच से छः मिनट कुक करेंगे, फिर मैं आपको दिखाऊंगी कैसा बन गया है। देखिए मेरा पाँच से छः मिनट कुक हो गया है। और हाँ, इसे लगातार चलाना है, बीच बीच में रुकना नहीं है, लगातार चलाना है। अब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ नमक डाल दें। मैंने यहाँ नमक डाल दिया अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब मैं क्या करूँगी, इसे दो मिनट और कुक करके फिर इसे गैस को भी बंद कर दूँगी। देखिए मैंने गैस बंद कर दिया है। अब मैं इसे एक तरफ रख दूँगी ठंडा होने के लिए। अब मैंने क्या किया, एक पेन लिया, एक पेन में मैंने थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा बटर डालिए। या तो आपके पास बटर नहीं हो तो घी, घर का घी डालिए तो अच्छा टेस्ट आता है, पर कोई चीज़ एक मत डालिए, दोनों मिला के डालिए। जब ये गर्म हो जाए इसमें थोड़ा सा हमने जीरा डाल दिया है। अब इसमें जीरा डाल देंगे। अब यहाँ क्या जाएगा, इसमें जाएगा गार्लिक यानी लहसुन, वन टी बी एस पी यानी बड़ी चम्मच से एक चम्मच चॉप्ड बारीक लहसुन मैंने काट के यहाँ डाल दिया है।
अगर आपको मैंने पालक में हरी लहसुन डाला है, वहाँ नहीं है तो ऐसे ही खड़े लहसुन को भी जो छील के साबुत लहसुन डाल दे वो भी डाल सकते पर इस समय सीजन है तो मैंने वहाँ लहसुन डाला है तो हरी वाली। क्या है कि पालक में लहसुन का टेस्ट अच्छा आता है। और मैं यहाँ डाली हूँ हरी मिर्ची। आपको अपने टेस्ट का अकॉर्डिंग ही ग्रीन चिली डालना पड़ेगा, इसमें रेड चिली नहीं जाती है। आपको जितना तीखा लगे उतना डालिए। मैंने वहाँ भी प्री में, प्यूरी में भी डाला था, यहाँ भी मैंने डाला। और मैं यहाँ एक बड़ी साइज़ की प्याज को बारीक चॉप्ड करके डाला है। ज़्यादा नहीं डाला, एक बंच पालक में एक बड़ी साइज़ की प्याज को चॉप्ड करके और वन टी बी एस पी लहसुन, बस। अब देखिए मैं दिखा रही हूँ, एक पेन में मेरे पास जो अभी मैंने बनाया था पालक वो है ग्रेवी और एक जो प्लास्टिक के डब्बे में है, ये मेरे पहले से बना हुआ रखा है। मैं पहले से बना हुआ रखा हुआ ही ग्रेवी से मैं आपको अभी पालक पनीर बना के दिखाऊँगी। और मैं क्या करूँगी, देखिए यहाँ पर मेरे हल्का सा गोल्डन कलर हो गया है प्याज, मैं अब यहाँ डाल दूँगी ये पालक की पालक की ग्रेवी यहाँ डाल दूँगी, जो मैं पहले से बना के मेरी ये ग्रेवी हो गई है दस दिन की। आप ग्रेवी बना के आराम से फ्रीज़र में पंद्रह से बीस दिन रख सकती हैं। अब उसी डब्बे में मैं थोड़ी सी पानी डाल के अपने अकॉर्डिंग इसमें ग्रेवी में डाल दूँगी। मेरी पहले से ग्रेवी रेडी थी, मैं उसे फिर से बनाऊँगी, कुक करूँगी ताकि मुझे पालक पनीर बनाना है। आप ग्रेवी बना के रख सकते हैं इसे। अब मैं यहाँ डाली हूँ धनिया वन टी और जीरा powder half T S P red chilli मैंने थोड़ा सा डालना है, पर इसके लिए ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पूरी ग्रीन रखना है ग्रेवी पालक की तो आप धनिया जीरा मत डालिए पाउडर। अगर नहीं रखना है, चलेगा टेस्ट आपको ज़रूरत है तो आप डाल सकती हैं। और नहीं तो कोई गेस्ट है तो आप ऐसे ही बिना जीरा और बिना धनिया यानी बिना पाउडर डाले मसाले आप चला, डाल सकती हैं। और मैं यहाँ गर्म पानी डाली हूँ। देखिए, कभी भी सब्ज़ी बनाओ तो गर्म पानी ही डालो तो उसकी टेस्ट अलग और अच्छी आती है। तो इसमें देखिए थोड़ी सी ब्राउन हो गई है ग्रेवी, आपको दिख रही है ना थोड़ी सी ब्राउन। अब मैं यहाँ डाल दूँगी पनीर को क्यूब में कट करके, मैंने 200 ग्राम लिया है, मैं थोड़ा सा ऊपर से ग्रेट करके डालूँगी। अब मैं यहाँ डालूँगी देखिए अमूल की लो फैट क्रीम। अगर आपके पास ये नहीं है टू टी बी एस पे डालूँगी तो घर की जो मलाई होती है उसे आप डाल सकते हैं। इससे क्या होती है कि इसकी पालक पनीर की टेस्ट थोड़ी अच्छी आती है और पूरी एक बार आप बनाइए, पूरे की पूरी आपको टेस्ट वही रेस्टोरेंट वाली आएगी। और यहाँ फिर मैं बनाने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी और प्यारी बन के दिखती है। अब मैं यहाँ देखिए डाली हूँ, अगर आपको डालना हो तो हाफ़ टी बी एस में मैंने यहाँ बटर डाला है, बटर नहीं है तो घी डाल दीजिए। और फिर मैं क्या करूँ, इस यहाँ पर मैं थोड़ी सी लेके टेस्ट करूँगी नमक। यहाँ आप कभी भी नमक ज़रूर टेस्ट करिएगा और मिर्ची। तो यहाँ नमक एकदम बेस्ट था, तो मेरी ये बन के रेडी हो गई।
टोटल बनने में पालक पनीर आराम से 10 से 20 मिनट लगा। अब देखिए पहले का ग्रेवी और अभी का पालक पनीर। अब उस ग्रेवी को मैं फ्रीजर में रख दूँगी फिर से स्टोर करके। अब देखिए मैंने यहाँ ले लिया है और मैं थोड़ी सी पनीर को ग्रेट करके ऊपर से डाल दूँगी। आप चाहे तो कढ़ाई में बनाते हुए भी ऐसे डालें तो टेस्ट बहुत बेस्ट आता है। फिर मैं मिलती हूँ आपको एक नई रेसिपी के साथ। आपको जो भी सब्जी या पुलाव जो भी रेसिपी चाहिए तो कमेंट करके बताएँ, मैं फिर आपको बना के वीडियो दिखाती हूँ।
हाँ फ्रेंड, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए।